यो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Smalltown Trader में, जहां हम लाते हैं आपके लिए क्रिप्टो करेंसी की दुनिया के सबसे नए अपडेट्स। आज हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो क्रिप्टो दुनिया में काफ़ी शोर मचा रहा है, bitcoin exchange-traded fund यानी bitcoin ETF। अगर आपको समझना है कि ये क्या चीज़ होती है और कैसे क्रिप्टो मार्केट को इन्फ्लुएंस करती है तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। लेकिन पहले अगर आपको क्रिप्टो और ब्लॉकचेन से जुड़ी और वीडियोस पसंद आती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिए ताकि आप हमारे नए वीडियोस से अपडेट रहें। सो लेट्स गो। तो दोस्तों, सबसे पहले उस ट्वीट पर चले जिसकी वजह से हंगामा मचा हुआ है। ये दो ट्वीट्स हैं, आप पढ़ लो एक बार वीडियो रोक के। एक ट्वीट आया है एसईसी के अकाउंट से एंड दूसरा गैरी गेंसलर के अकाउंट से, और यही है सारा सीन। कुछ खबर आई कि एसईसी ने bitcoin ईटीएफ्स को मंजूर कर दिया है, लेकिन गैस क्या, सब नकली था, सब फेक था। एसईसी का ट्विटर अकाउंट किसी ने हैक किया और अनऑथराइज्ड ट्वीट में मंजूर होने का दावा किया। मार्केट ने तेज रिएक्ट किया और bitcoin भी जंप करके 48,000 के मार्क को टच कर गया। लेकिन तभी कुछ घंटों बाद गैरी गेंसलर का ट्वीट आता है कि एसईसी का अकाउंट कॉम्प्रोमाइज हो गया है और किसी ने फेक ट्वीट किया है। और इस न्यूज़ के बाद सेल आउट शुरू हो गया और bitcoin ऑलमोस्ट 7% तक गिरकर 44,000 के आसपास आ गया। अब कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक लगभग एक बिलियन डॉलर मार्केट से एकदम गायब हो गए। अभी इस इंसिडेंट से काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट हो सकता है, खासकर bitcoin ETF के मंजूरी को लेकर। कुछ एनालिस्ट का ये भी कहना है कि इस इंसिडेंट को etf मंजूर करने को किसी बहाने से रोकने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है एसईसी के द्वारा। और कुछ एक्सपर्ट्स का ये भी कहना है कि इससे bitcoin ETF में मंजूरी मिलने में मार्च 2024 तक की भी देरी हो सकती है। तो दोस्तों, अगर आप उन लोगों में से जिन्हें अभी तक यही नहीं पता कि bitcoin ETF है क्या, तो टेंशन वाली बात नहीं है, मैं समझा देता हूँ। bitcoin ETF का फुल फॉर्म है bitcoin exchange-traded fund. सीधे शब्दों में बताऊं तो bitcoin ETF एक ऐसा फाइनेंशियल प्रोडक्ट है जो bitcoin के प्राइस को ट्रैक करता है। इससे इन्वेस्टर्स को बिना डायरेक्टली bitcoin होल्ड करे bitcoin का एक्सपोजर मिलता है। मतलब इससे आप bitcoin को ईजिली स्टॉक मार्केट में बाय या सेल कर सकेंगे, जैसे टाटा रिलायंस का कोई और स्टॉक। bitcoin ETF भी इसी तरह से काम करेगा। अगर bitcoin ETF अप्रूव होता है तो आप इसका शेयर नॉर्मल तरीके से किसी भी ब्रोकरेज ऐप से बाय कर सकते हैं और आपको किसी भी क्रिप्टो एक्सचेंज के चक्कर में फंसने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अब आपको अंदाज़ा लग ही गया होगा कि क्यों क्रिप्टो इंडस्ट्री में bitcoin ETF का इतना क्रेज़ है। पहली बात तो ये एक ईजी वे प्रोवाइड करता है bitcoin में इन्वेस्ट करने का। दूसरा, जिनको भी bitcoin ज़्यादा कॉम्प्लेक्स या रिस्की लगता है उनके लिए bitcoin बाय या सेल करना ज़्यादा आसान हो जाएगा। अब क्योंकि bitcoin ETF बाकी स्टॉक्स के साथ लिस्ट होगा तो लोगों का भी कॉन्फिडेंस bitcoin पर बढ़ेगा और जो लोग अभी तक इससे दूर रहना चाहते थे वो भी इसमें इन्वेस्ट करने का सोचने लगेंगे।
Bitcoin ETF approval के बाद bitcoin का मास अडॉप्शन देखने को मिल सकता है, क्योंकि लार्ज इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टमेंट्स आने के चांसेस हैं। और जब इतनी डिमांड बढ़ेगी तो बिल्कुल हम bitcoin के प्राइस को और ऊपर जाते देख सकते हैं फ्यूचर में। तो अब आपको समझ आया कि क्यों क्रिप्टो कम्युनिटी चाहती है कि एसईसी जल्दी से bitcoin ETF को अप्रूव करे। इन शॉर्ट bitcoin ETF दोनों रिटेल एंड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को मौका देगा कि वो ईजिली इस एसेट में इन्वेस्ट कर सकें। तो आपको क्या लगता है दोस्तों कि एसईसी bitcoin ETF कब तक अप्रूव करेगी? आपकी क्या राय bitcoin के प्राइस को लेके इस, इसके अप्रूवल के बाद? आप ये हमें कमेंट्स में लिख के ज़रूर बता सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।